Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे super lokgeet channel में। दोस्तों कैसे हो आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे, उम्मीद करते हैं। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको लड़का होने के बेहद पक्के लक्षणों के बारे में, जो कि काफ़ी प्रचलित ये लक्षण हैं और अगर ये लक्षण जिसको भी दिख जाते हैं उस गर्भवती महिला को लड़का ही पैदा होता है। तो गाइस चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन बटन को प्रेस करें आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों हम लड़का लड़की में भेदभाव नहीं करते हैं, ना ही इस चीज़ों को बढ़ावा देते हैं। हमारे लिए लड़का और लड़की दोनों ही एक समान हैं और यही बात हम आपको भी बोलते हैं, लड़का हो या लड़की दोनों में एक समान रखें, दोनों में भेदभाव ना करें। माँ बाप के लिए दोनों ही संतान बराबर होती हैं। तो दोस्तों जैसे ही आपको पता लगता है आप माँ बनने वाली हैं, प्रेग्नेंट हैं, तो आपके अंदर भी ये जिज्ञासा ज़रूर उठती होगी जानने की कि हमारे गर्भ में जो बच्चा पल रहा है वो लड़का है या लड़की, हमारी जो आने वाली संतान है वो बेटा होगा या बेटी होगी, क्योंकि हर गर्भवती महिला की जिज्ञासा होती ही है जानने के लिए। अगर वहीं उनके पहले से पुत्री हैं तो उसको पुत्र की इच्छा होगी, अगर पुत्र है तो उसको पुत्री की इच्छा होगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और सबसे पहले लक्षण की हम बात कर लेते हैं। पहले लक्षण के बारे में हम जान लेते हैं कौन सा ऐसा लक्षण है जो कि लड़का होने के टाइम पर दिखाई देता है। दोस्तों अगर आप चलने के टाइम पर ध्यान से ध्यान से सुने इस चीज़ को गौर से, ये लक्षण आपको देखना है। अगर आप बैठे हो और बैठ कर के अगर आप चलने में सबसे पहले राइट पैर को रखते हो, जी हाँ, अगर आपको तीन चार कदम आपको चल के देखना है, बैठना है और बैठने के बाद आपको कदम अपना रख के देखना कौन सा आपका पैर पहले रखा जाता है। अगर राइट का जो पैर है आपका वो अगर पहले रखा जाता है, आप एक बार नहीं कई बार करके इस चीज़ को देखें, राइट पैर अगर आपका पहले रखा जाता है तो ऐसा माना जाता है कि आपकी जो आने वाली संतान है वो एक लड़का ही पैदा होगा। दोस्तों दूसरे लक्षण की बात कर लेते हैं। दूसरा लक्षण कौन सा है? अगर आपको नींद नहीं आती है, आपको बेचैनी सी रहती है, नींद नहीं आती है, एक्टिव रहते हो, काम करने का दिल आपका करता है, खुश रहते हो, बिल्कुल चिड़चिड़ापन नहीं आता आपको, तो ऐसा माना जाता है कि आपके जो गर्भ में बच्चा पल रहा है वो एक लड़का ही है। दोस्तों नेक्स्ट लक्षण की हम बात कर लेते हैं। अगर आपके पैरों में दर्द रहता है, झंझनाहट रहती है, ऐंठन रहती है, थाई में दर्द रहता है आपको और आपके पैरों में ऐंठन रहती है, नस अकड़ जाती है आपकी, तो ऐसा माना जाता है कि लड़के के टाइम पर ये लक्षण अक्सर दिखाई देते हैं और अगर जिस गर्भवती महिला में ये लक्षण दिख जाएं तो उसको एक लड़के की ही प्राप्ति होती है। गाइस नेक्स्ट लक्षण की हम बात कर लेते हैं। नेक्स्ट लक्षण कौन सा है?
अगर आपकी कमर में बहुत ज़्यादा दर्द बना रहता है, चौथे महीने से और नौ महीने तक अगर आपकी कमर में काफ़ी दर्द रहता है, आपको पेन रहता है, बैक पेन, तो ऐसा माना जाता है कि लड़के के टाइम पर ये दर्द रहता है। और अगर जिस गर्भवती महिला के ये दर्द रहता है तो गर्भ में लड़का ही होता है, आने वाली संतान एक लड़का ही पैदा होगा। तो दोस्तों ये बहुत ही प्रचलित लक्षण है, काफ़ी सारी महिलाओं में ये सही साबित हो चुके हैं। अगर आपके साथ भी ये लक्षण मैच करते हैं तो आप भी अपनी मन की जिज्ञासा को कम कर सकते हैं। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।